अबी तक बनानी को तो मेरेको भूख लग री आए सारा कितना दो रोटी बनानी सारी सपीर फिला रख्या साब कोछ भूज़ बुख लेहाई डीगारी के लिगाईश वख स्थमें आपका हमारे चैनल में तो एअभी तक रोटी नि बनी हाँ has इनके लिए बनाए आप अपने बोला था बनाते आए दिखाओ ब्रेट पकोड़े अच्छे नी बनाए दे मम्मी न तो खा लिए रोटी जग लिए फिर मैं न इनके लिए इसे बंदे आए इसमें क्या खराबी है बताओ आपने बोला दादी ब्रेट पकोड़े बनाए और इन्होंने ब्रेट पकोड़े मना कर दिये आप मैं जाके इनके लिए रोटी बना रही हो दादी के लिए तोर रही हो ज़रने लगी सी हो जल मैं जांड लगी सी इसका करने लगीज जड़े जलीए का होता है जब आपकी सर पर को इससे चड़ा होता है तो आप से कैश्मी अलों हो जाता है přेसलें की अच्छी। जली दूँगे मैं इने कैसे बाते करें आप जाओ मैं आपको न रोटी कैसे बनेगी आप जाओ मैं भी बनाती हूं रोटी आपको अच्छी वाली रोटी दूँगे वेकि जाओ इसवें तक माःते है कंशकी रूटी को न रातश्य जा जूँग मैं ञोनाल में दूटी आप जूड़े मैं इतनी जूदाम इतनी होडाइनी चाहिक नहीं मतलबолог के दाते तो देखिए मैंने दादी को दे देदे अब तो नहीं दी जली रोटी कि जला कर पैकिने आपका तराता बेष्टी आ तुल में धिखा हुआ उन्हें रोटी मैं खारी हूँ देखे नीयुक्ति ये बनाके ऑर ये चाय दिये से जादी से ढ़का हुआ कपड़ा कहें कि गाइस दादी ने एक ब्रेट पर कोड़ा वी रखा रखा थे दादी में एक ब्रेट पर कोड़ा यह रखा प्रेज़्े नहीं बनाया यहु डिकनाया खरेश बनाई अए नहीं तो दादी ने एक ब्रेट पकोड़ा दिन के लिए रख दिया कि मैं आभी रोटी खालूंगी दिन में खालूंगी मतलब आप समझ रहे हो ना बोलने की जरत नहीं है कुछ तो मतलब बढ़िया ही बना होगा तभी खारी दादी चलो फिर दादी करेगी अभी ब्रेकफास हम भी चलते हैं मेरी रोटी भी ठंडी हो रही है और वैसे वह जली रोटी बहु खा रही है गाइस बहु खा रही है बहु बहु ने पकाई बहु खाएगी देखो बहु ने बहु ने पुग बहु ने में बहुंग बहु ने रहा है और उड़िया है तर फटेखो देखोर बहु भाई जी यह खाएगी लादया वागाँ